जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, नवग्रह दोष यानी कि हमारे जो नौ ग्रह हैं उनमें क्या ऐसा कोई दोष है, कौन सा ग्रह हमें परेशान कर रहा है, हम जान भी नहीं पाते हैं। कुंडली हमारे पास नहीं होती है या कुंडली में पंडित ने कोई ना कोई दोष हमें ऐसा बताया हुआ होता है जिसका निवारण पूजा करने के बाद भी, हवन करने के बाद भी हो नहीं पा रहा है। Navgrah Shanti का एकमात्र ऐसा अचूक उपाय लेकर मैं आज आपके बीच में आई हूँ कि उसके कर लेने के पश्चात आपको शायद आवश्यकता कुछ और करने की न पड़े और आपके ग्रह शांत हो, स्मूथ हो और आपके ऊपर शुभ फल प्रदान करें। तो चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन बटन जरूर दबाइएगा जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। हर किसी की कुंडली में कोई ना कोई दोष होता है। ज्योतिष की बात माने तो कोई भी दोष ऐसा होता है जो मनुष्य के जीवन को प्रभावित करता है। कुंडली नहीं होती है या कुंडली होती है, किस कुछ भी होता है तो भी वो ग्रह हमें पंडित भी बताते रहते हैं कि कोई ना कोई ऐसा दोष है जिसका निवारण कर लो, ये आपको कष्ट दे रहा है। यदि नवग्रह दोष है आपकी कुंडली में या आपके ऊपर आपको बताया है किसी ने, तो ये आपको आर्थिक तंगी देता है, नौकरी में समस्याएं आती हैं, स्वास्थ्य में समस्याएं आती हैं, बहुत कमाने के बावजूद भी धन नहीं रुकता है, कर्जा बढ़ता रहता है, बीमारी पीछा नहीं छोड़ती है, बहुत सारी परेशानियां हमारे ऊपर आ जाती हैं। इन सारी परेशानियों का समाधान एक उपाय से आप कर सकते हैं। Navgrah Shanti का जो आप उपाय करेंगे, जरूरी नहीं कि किसी ग्रह की शांति के लिए बहुत मोटे मोटे रतन पहने जाएं या बहुत बड़े बड़े हवन किए जाएं, लेकिन हाँ, कोई एक ऐसा कार्य तो हम कर सकते हैं जिसमें कि हमें बहुत अधिक परेशानी ना हो, बहुत अधिक कष्ट भी ना हो और हमारा Navgrah Shanti का जो उपाय है वो कामयाब हो जाए और हमारे ऊपर कृपा प्रभु की बनी रहे। एक वैसे रिक्वेस्टेड वीडियो भी है। तो आपको क्या करना है, कलयुग में पीपल के वृक्ष में ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों देवताओं का वास माना जाता है। अगर कहीं एकत्रित तीनों देवता होते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ पीपल है। शनिवार के दिन का ये उपाय है। शनिवार के दिन आपको क्या करना है कि आपको थोड़ा सा जल एक लोटे में लेकर जाना है, नौ रंग के धागे लेने हैं। रील ले सकती हैं बहनें, मैं जरा समझा दूं। नौ रंग के धागे, लाल है, पीला है, काला है, नीला है, सफेद है, हरा है, गुलाबी है। आप रील ले लीजिए। रील जो होती है कपड़ा सिलने वाली, सब रंग की मिलती है, सब रंग की। नौ रंग आपने ले लिए। उन नौ रंग को लेने के बाद आप चाहें तो पहले दिन आपके घर के आसपास जहां भी पीपल है, आपको मालूम है मुझे इस पीपल पर लपेटना है, सिर्फ एक ही बार लपेटना है, नौ धागों को एक बार लपेटना है। तो आप ना वो देख लीजिए कि उस पीपल की चौड़ाई इतनी है या तना इतना है, आप चाहे तो नाप भी सकते हैं, कुछ भी कर ले, मतलब कि आपको वहां से वो धागे वापस भी नहीं लाने हैं। तो आप अपनी रील से उन नौ धागों को इक्वल करके बना लीजिए, खूब लंबा धागा जितनी आपको रिक्वायरमेंट है वो आप लेकर जाएंगे। नौ आपको दीपक लेके जाने हैं, मिट्टी के दीपक।
मिट्टी के दीपक लेंगे, उसमें सरसों का तेल रहेंगे, एक बाती रहेगी, आपको वो लेकर जाने हैं। अब आपको वो सामान आप ऐसे ले जाइए, नौ धागों को का एक धागा बनाकर आप वो अपनी एक प्लेट में, थाली में जिसमें भी ले जाएं। थोड़ा आपने जल ले लिया है, थोड़ा सा चाहे तो मीठा भी ले सकते हैं। नौ आपने दीपक रख लिए, तेल एक किसी शीशी में रख लो और बातियां अलग रख लो, माचिस ले जाओ। ये आपको लेके जाना, क्योंकि ये घर से ना तो जला कर ले जाओ ना भर के ले जाओ। हो सकता है पीपल कहीं दूर हो, आपको किसी व्हीकल से जाना हो, पैदल जाना हो, तो वो सब ले जाने में थोड़ा वो अनईजी हो जाता है और सबकी नजर भी पड़ती है। तो आप उसे तो एक बैग में भी ले जा सकते हो, वो ले गए आप। पीपल पर जाकर पहले आपको जल चढ़ाना, लेकिन लोटे में थोड़ा सा जल रोक लेना है वापस लाने के लिए। फिर आपको जो नौ धागे आप लेकर गए हैं वो उस नौ धागे को पीपल पर लपेट कर गीठा नहीं मारनी, ऐसे ही करके और उसको छोड़ देना है, वो खुलना भी नहीं चाहिए, ऐसे आपको छोड़ देना है। नौ धागे आपने बांध दिए, जल पहले आपने चढ़ा दिया। अब जो नौ दीपक आप लेकर गए उन नौ दीपक को रखिए, उनमें थोड़ा थोड़ा सरसों का तेल डालिए, एक एक बाती लगाइए। अगर आप कुछ मीठा लेकर गए हैं, गुड़ लेकर जाइए, मीठा ले जाना है तो वो आप वहां चढ़ा दीजिए। उसके बाद आप उन दीपक को जला दीजिए मन ही मन, क्योंकि ब्रह्मा जी जो है वो नवग्रह को संचालित करते हैं, तो वहां उनका ध्यान करते हुए वो दीपक जलाइए, अपनी मनोकामना रखिए कि हे ईश्वर, हमारे नवग्रह दोष जो है वो शांत हो जाएं, हमारे ऊपर ईश्वर की कृपा बरसे। ऐसा कहकर और अपने घर को चले आइए, मुड़ के देखने की आवश्यकता नहीं है। नौ शनिवार आपको ये करना है। ये काम आप प्रातःकाल भी कर सकते हैं और संध्या काल भी कर सकते हैं, चाहे आप सुबह कर लें चाहे आप शाम कर लें, अपनी सुविधा अनुसार कर लें, लेकिन करना पूरा इसी विधि से जो मैंने आपको बताया है। नौ रंग के धागे रील ले लीजिए, उसमें से अपने आप अंदाजा से उसका एक नौ नौ धागों का एक धागा बना लीजिए जो पीपल पर पूरा मुड़ जाए। वहां से आपको रीलें वापस नहीं ले जानी, ना ले जानी है ना लानी है, बस धागा ले जाइए नौ रंग का इकट्ठा करके, ठीक है। और आपको नौ दीपक ले जाने हैं, सरसों का तेल डाल के वहां जलाने हैं, मीठे का भोग लगाना है। अब आप वो जल लेकर अपने वापस आ जाइए, जो जल मैंने थोड़ा सा आपसे लोटे में रुकवाया है, वो जल लाने के बाद आप उसे अपने घर में आने के बाद चारों दिशाओं में थोड़ा थोड़ा ऐसे करके छिड़क दीजिए और थोड़ा सा आप अपने ऊपर छिड़क लीजिए। आप देखिएगा इसका प्रभाव। Navgrah Shanti का, न नवग्रह दोष शांति का इससे अचूक उपाय कोई हो नहीं सकता। इतना कारगर, इतना चमत्कारी, इतना सटीक और जबरदस्त उपाय है, ये निश्चित काम करेगा। इस उपाय को अवश्य ही कर लें। अगर आपको जो मैंने सुबह पहले लक्षण आपको बताए हैं कि इस तरह की कोई भी आपके घर में समस्या आ रही है तो भी आप कर लें। कई बार ये चीजें पता नहीं चलती हैं कि हमारे साथ हो क्या रहा है, तो भी ये कर लें, क्योंकि देखिए इसमें तो कुछ बुराई तो है ही नहीं करने से। तो ये आप करेंगे तो आपका Navgrah Shanti हो जाएगी, दोष समाप्त हो जाएगा, जीवन सुखमय हो जाएगा, परेशानियों का अंत हो जाएगा।
ये उपाय कीजिए और अपने भाग्य को बदलिए और मुझे दीजिए फिलहाल इजाजत। मैं मिलती हूँ एक और महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल रखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जिसे जरूरत है उसे शेयर कीजिए। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, जय बजरंगबली, जय माता की कुछ भी लिखिएगा, लेकिन लिखिएगा जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।